What's up everyone, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है एक और न्यू बिल्ड में। और आज की बिल्ड होने वाली है फोर्टी सिक्स से लेकर फोर्टी सेवन थाउजेंड के रुपीज़ के बिल्ड में। सो ये कंप्लीट pc build होने वाली है। सो वीडियो को पूरी बने रहें। और मैं प्राइसिंग में कुछ नहीं कर सकता, सबको पता है भाई कंप्यूटर मार्केट की प्राइसिंग बहुत गंदी हो गई भाई, इतनी गंदी हो गई कि मैं बता नहीं सकता तुम। सो इसका बात छोड़ो, चलो पीसी पार्ट्स पे देखते हैं क्या क्या है। प्रोसेसर मैंने चूज़ किया INTEL की तरफ से आने वाला उनका i three ten hundred F, जो कि ये प्रोसेसर चार कोर्स आठ थ्रेड के साथ आता है और max frequency four point three gigahertz तक सपोर्ट करता है और base frequency three point six gigahertz का। सो देखो ऐसा पॉइंट है कि भाई मार्केट में thirty one hundred A M D के सी पी यूज़ भाई बहुत कम मिल रहे हैं, इसलिए हमने थर्टी वन हंड्रेड प्रीफर ही नहीं किया क्योंकि भाई अवेलेबल ही नहीं था कहीं। और हम INTEL के साथ अपना स्टॉक कूलर यूज कर रहे हैं, legendary stock cooler. Motherboard choose किया हमने Asus Prime H four ten M E mother, जो कि डिसेंट सा मदरबोर्ड है। इसमें दो रैम स्लॉट्स मिल जाता है हमें, जो कि D D R four RAM maximum support करते हैं two nine three three megahertz के रैम को। और ये L G A twelve hundred socket support करता है। I don't know Intel क्यों हमेशा सॉकेट अपना चेंज करते रहता है, ये छोड़ दो। और इस मदरबोर्ड में हमें पी एस टू के दो पोर्ट्स मिल जाते हैं, जो कि माउस और कीबोर्ड चलाने के लिए हैं। एच डी एम आई के एक पोर्ट, we जी ए के एक पोर्ट और U S B three point two का दो स्लॉट्स मिल जाता है हमें, और टू पॉइंट ओ का दो स्लॉट। और ऑडियो आउटपुट के लिए आपको पता ही है एज यूजुअल सारे मदरबोर्ड होते हैं। और इस मदरबोर्ड में हमें एम डॉट टू स्लॉट भी मिल जाता है, प्लस ये मेरे को एच थ्री टेन के प्राइस पे मिला है। सो, हमने रैम चूज़ किया KINGSTONE की तरफ से आने वाला उनका hyperx Fury, जो कि thirty two hundred megahertz पे सपोर्ट है, प्लस ये सी एल सिक्सटीन के साथ आता है, जो कि एक अच्छी पॉइंट है। बट आपको इतनी महंगी रैम लगाने की ज़रूरत नहीं है जबकि आप i three लगा रहे हो, बट हमने लगाई हुई है क्योंकि i three already इसको डाउन क्लॉक करके टू थर्टी थ्री मेगाहर्ट्ज़ पे चलाएगा max to max. So storage के लिए हम लोग चूज़ करने वाले हैं M dot two S S D plus एक हार्ड डिस्क जो कि ओल्ड कंप्यूटर से रिसाइकिल की हुई है। So M dot two S S D हमने KINGSTONE की तरफ से लिया है, जो कि है ए फोर हंड्रेड सीरीज़ का टू फोर्टी जी बी का, और इसकी रीड एंड राइट स्पीड भी अच्छी खासी है। सो सिस्टम पूरी स्नैपी फील होने वाली है। G P U G P U हमने चूज़ किया ASUS की तरफ से आने वाला उनका ten fifty T I, जो कि चार जी बी की वी रैम प्रोवाइड करता है, जो कि डी डी आर फाइव वाली है। प्लस ये ओ सी एडिशन है, तो भाई ten fifty T I से थोड़ी मोड़ी एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस निकाल के देगा क्योंकि ये ओ सी एडिशन है। इसमें डुअल फैन आता है, आपको भाई जी पी यू में ब्लैक प्लेट भी देखने को मिलती है। और ये हमें पड़ी है थर्टीन के के रुपीज़ में, क्योंकि भाई देखो आज की रेट में जो वैल्यू फॉर परफॉर्मेंस सेगमेंट हुआ करती थी इंडिया में ख़त्म हो चुकी है भाई। जी पी यू का भाई चुदी पड़ी है पूरी मार्केट है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता भाई। आज की रेट में ten fifty T I is the best value for money under thirteen K.
Power supply में हमने चूज़ किया एंटेक की तरफ से आने वाला उनका V P four fifty watt का पावर सप्लाई। ये अस्सी प्लस वाइट सर्टिफिकेट के साथ आता है, प्लस इसका cable black plus flat cables आता है, जो कि भाई बिल्ड में एक अच्छा सा लुक प्रोवाइड कर देता है। फोर फिफ्टी वाट्स इनफ होने वाली है इस बिल्ड के लिए। सो, CASE में हमने चूज़ किया है gamedias की तरफ से आने वाला उनका आर्गस ई फोर। सो इसमें आपको साइड में एक टेम्पर ग्लास मिल जाता है, फ्रंट में आपको एल ई डी स्ट्रिप मिल जाती है जिसका कलर आप चेंज कर सकते हो ऊपर के aio पोर्ट के द्वारा। और aio पोर्ट की बात करें तो ऊपर में आपको U S B three point O के एक पोर्ट मिल जाता है, U S B two point O के दो पोर्ट्स मिल जाते हैं, पावर बटन और रीसेट बटन आपको मिल जाते हैं। और भाई इसमें एक प्री इंस्टॉल बैक साइड पर आपको फ़ैन मिल जाता है जो कि नन आर जी बी है। और इसमें आपको full P S U shroud मिल जाता है जो कि एक अच्छा लुक प्रोवाइड करता है भाई कैबिनेट में। और ये एक मिड टावर CASE है। सो मॉनिटर हमने चूज़ किया है सैमसंग की तरफ से आने वाला उनका बाईस इंच का I P S panel seventy five hertz का मॉनिटर। तो भाई जिस बंदे को चाहिए था भाई उसका एडिटिंग वर्क काफ़ी होने वाली है, तो भाई इसलिए हमने I P S panel choose किया। और भाई GAMING होती तो ऑफकोर्स वी ए पैनल के साथ जाते, तो यहाँ हम लोग ने सैमसंग का मॉनिटर चूज़ किया। और मैंने उसका मॉडल नंबर कहीं लिख दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल दूँगा, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। सो गाइज आप ये पीसी आराम से forty six to forty seven thousand rupees के बिल्ड में बना सकते हो। और भाई मैंने जितने भी प्राइसिंग बताई उसमें भाई जी एस टी इंक्लूड नहीं है, तो भाई जी एस टी इंक्लूड करने के बाद I think दो हज़ार से लेके पच्चीस सौ तक ऊपर प्राइसिंग होने वाली है सारे पार्ट्स मिलाकर। और भाई हो सके तो ryzen थर्टी वन हंड्रेड से जाना, क्योंकि ये ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर है as compare to i three tenth generation. Thank you so much guys. और भाई हो सके तो भाई चैनल सब्सक्राइब कर लो, वीडियो लाइक करो और भाई शेयर कर दो यार, अच्छा लगा तो शेयर करो भाई, तेरा भाई हमेशा ऐसा कंटेंट लाते ही रहेगा, शेयर कर दो भाई।